Welcome all of you, आप सभी का स्वागत है आपके इस YouTube channel AD Singh physics पर। तो हमने लास्ट के लेक्चर्स के अंदर फिल्टर को कंप्लीट किया था। आज अपन नया टॉपिक पढ़ने वाले हैं, वोल्टेज रेगुलेशन, वोल्टता नियमन क्या है। सबसे पहले इसकी डेफिनेशन देखेंगे कि रेगुलेशन क्या है और किस तरीके से अप्लाई किया जाता है और क्यों बनाया जाता है रेगुलेशन। ओके, और आप यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। ओके, तो देखिए please, what is regulation, regulation क्या है। देखिए वोल्टेज रेगुलेशन क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट बात, what is regulation, what is regulation. अब रेगुलेशन क्या है सबसे पहले समझेंगे। जो ईडीसी स्रोत है, अब बात सुनिए आप, ईडीसी जो है, जो हमें निर्गत के रूप में मिलता है, वो किससे बना होता है? आईडीसी प्लस आरएल से मिलकर, यानी आरएल से हमें क्या होता है, ये प्राप्त होता है। यानी ईडीसी जो है वो आरएल के पर क्या करता है, डिपेंडेंट होता है, निर्भर रहता है, यानी इस पर क्या है, ये डिपेंड है। ओके, आईडीसी और आरएल पर। अब आरएल पर डिपेंडेंट है, यानी ईडीसी जो है वो आईडीसी और आरएल पर डिपेंडेंट है, यानी कहने का मतलब ईडीसी जो है वो आरएल में क्या है, बदलता है, आरएल में क्या है, चेंज होता है, लोड प्रतिरोध में चेंजेबल होता है। ओके, और इस चेंजेबल होने के लिए, इस इसको चेंजेबल होने के लिए जो वोल्टेज, जो वोल्टेज का जो डिफरेंस निकलता है, यानी दोनों वोल्टेज होंगे, दोनों वोल्टता में जो अंतर होता है, डिफरेंस होता है, वो क्या कहलाता है, वोल्टेज नियमन कहलाता है। क्या कहलाता है, वोल्टेज नियमन। सिंपल सा वे है, क्या वे है कि वोल्टता के अंतर के मापन को, यानी वोल्टता के अंतर के मापन को क्या कहा जाता है, वोल्टता नियमन या वोल्टेज रेगुलेशन कहा जाता है। ये बेसिक डेफिनेशन है इसकी कि ईडीसी जो है वो आईडीसी प्लस आरएल से मिलकर बना होता है, और आरएल में क्या होता है, ईडीसी चेंजेबल होता है, बदलता है। अब दोनों वोल्टेज में जो अंतर है, डिफरेंस है, अब उसको मापने के लिए वोल्टेज रेगुलेशन का यूजेबल किया गया। ओके, और इसे वीआर से क्या करते हैं, प्रदर्शित करते हैं। तो यहां पर एक हमारे पास और बात आती है कि वोल्टा, वोल्टता नियमन प्रतिशत, वोल्टता नियमन प्रतिशत, वोल्टेज रेगुलेशन परसेंटेज। अब वीआर जो है, वीआर का मतलब voltage regulation, VNL minus VFL, VFL into hundred प्रतिशत। बताएंगे वीएनएल क्या है, वीएनएल और वीएफएल।
अब वी एन एल जो है वो दृष्टकारी से प्राप्त, यानी जिस पर दृष्टकारी से प्राप्त जो वोल्टेज है वो क्या है, डायरेक्ट है, यानी इसे हम कहेंगे डायरेक्ट वोल्टेज। क्या कहेंगे हम इसे? डायरेक्ट वोल्टेज कहेंगे जो हमारे पास प्राप्त होता है, यानी आउटपुट जो वोल्टेज है, आउटपुट वोल्टेज, और जहां आर एल कितना होता है, इन्फिनिटी। और ये जो है हमारे पास वी एफ एल, एफ एल क्या है, ये हमें डायरेक्ट स्रोत से प्राप्त होती है। क्या होती है? डायरेक्ट स्रोत से प्राप्त होने वाली वोल्टेज, यानी प्रेशर प्रेजेंस ऑफ लोड, यानी प्रेजेंस ऑफ लोड, उसका अंतर और इसका डिवाइडेशन, यानी इस सारे फॉर्मूले को क्या कहा जाता है, वोल्टेज रेगुलेशन परसेंटेज कहा जाता है। बड़ा ही सिंपल है। ओके, तो आपने डेफिनेशन क्लियर की, व्हाट इज रेगुलेशन। रेगुलेशन क्या है, ईडीसी जो है आईडीसी और आरएल से मिलकर बना है। ओके, आरएल पर डिपेंडेंट है। यदि ईडीसी को आरडीसी में चेंज करना है तो उनके बीच की वोल्टता डिफरेंस का मापन जो होगा, मेजरमेंट जो होगा, उसे हम वोल्टेज रेगुलेशन कहते हैं। और आपके पास वोल्टेज रेगुलेशन परसेंटेज का जो फॉर्मूला आपके पास प्राप्त होता है। अब हम बात करें वोल्टेज रेगुलेशन। अब दो केसेस में इसको कंप्लीट करेंगे। सबसे पहले हमने रेक्टिफायर पढ़े थे, लास्ट के लेक्चर्स के अंदर हमने दो तरीके के रेक्टिफायर पढ़े थे, एक तो हाफ वेव और एक पढ़ा था full wave. Half wave rectifier और फुल वेव रेक्टिफायर, यानी अर्ध तरंग दृष्टकारी और पूर्ण तरंग दृष्टकारी। हम यहां पर भी दो तरीके से, यानी अर्ध तरंग दृष्टकारी में, अर्ध तरंग दृष्टकारी में क्या करेंगे, वोल्टेज नियमन यानी वोल्टता नियमन की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे। हाफ वेव रेक्टिफायर के अंदर वोल्टेज रेगुलेशन की वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे। ओके, और पूर्ण तरंग अर्धकारी के अंदर, पूर्ण तरंग अर्धदृष्टकारी के अंदर हम क्या करेंगे, वोल्टता नियमन को कैलकुलेट करेंगे। यानी फुल वेव रेक्टिफायर के अंदर भी क्या करेंगे हम, वोल्टेज रेगुलेशन की वैल्यू को कैलकुलेट करने वाले। तो सबसे पहले देखिए आप हाफ वेव रेक्टिफायर के अंदर क्या होगा, voltage regulation. Half wave rectifier के अंदर वोल्टेज रेगुलेशन किस तरीके से प्राप्त होगा। हम देखिए दो केसेस करेंगे। सबसे पहले केस फर्स्ट हाफ वेव के लिए, हाफ वेव रेक्टिफायर के लिए। ओके, और सेकंड बात करेंगे अपन किसके लिए, सेकंड जो केस होगा वो फुल वेव रेक्टिफायर के लिए। किसके लिए, फुल वेव रेक्टिफायर के लिए। ओके, अब हमारे पास फॉर्मूला क्या है, V R V N L minus का V F L, V F L into hundred प्रतिशत। ओके, वी एन एल क्या होता था, वी एन एल कैलकुलेट करते थे जब आर एल कितना है, इन्फिनिटी है, ये भी आउटपुट वोल्टेज है, और वी एफ एल कितना है, ये लोड प्रतिरोध यानी आउटपुट वोल्टेज यानी डीसी वोल्टेज है। ओके, सबसे पहले हाफ वेव के लिए क्या होगा, हाफ वेव रेक्टिफायर के लिए, हाफ वेव के लिए हम कैलकुलेट करते थे, क्या कैलकुलेट करते हैं, ई डी सी। तो हमें ई डी सी क्या प्राप्त होता है, I A C into R L. E D C जो होता है वो I A C into R L. अब आई ए सी की वैल्यू कितनी होती है मेरे पास, आई ए सी की, आई ए सी की वैल्यू होती है E M upon phi pi into R L, E M upon pi into R L. क्योंकि हमारे पास जो ई एम होता है, ई एम होता है यानी कहने का मतलब जो मेरे पास, अ, अ, E, I A C, sorry, I M, I M, और I am की वैल्यू कितनी होती है, E M upon R plus R L, E M R plus R L. तो पुट कीजिए वैल्यू के अंदर, ई डी सी क्या आएगा मेरे पास, E D C E M upon pi R plus R L, I M की वैल्यू रखी इंटू आर एल। कहने का मतलब E M R L pi R plus R L. Okay, तो ये मेरे पास क्या बना, ई डी सी की वैल्यू बनी। क्या बनी, ई डी सी की वैल्यू बनी। अब देखिए, अब यहां पर मोस्ट इंपोर्टेंट स्टेप है, आपने देखना, E M upon pi R L R plus R L. अब हमें क्या करना है, हमें ऐसा वोल्टेज बनाना है, ऐसा निर्मत निर्गम वोल्टेज बनाना है। अब देखिए इसको अलग-अलग स्टेप में कन्वर्ट करना है। आप इसको इस तरीके से लिख सकते हैं, मैं ध्यान से देखिए आप, E M upon pi one minus R R plus R L. हम इस स्टेप को इस स्टेप में लिख सकते हैं। कैसे लिखें, कैसे लिखेंगे देखिए आप, मैं आपको बता रहा हूं। मैं इस स्टेप के अंदर यानी ई एम अपॉन पाई के अंदर क्या कर दूं, आर जोड़ दूं और आर घटा दूं। आर को मैंने जोड़ दिया और आर को मैंने घटा दिया, इस स्टेप में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कोई चेंजेबल नहीं हुआ। देखिए यदि मैं आर को जोड़ता हूं, आर को घटाता हूं, तो मेरे इस स्टेप के अंदर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इसको करने पर क्या होगा, इसको करने पर हमारे पास दो पार्ट्स में डिवाइडेशन हो जाएगा। कैसे, R plus R L minus का R, R plus R L, हम इसको इस तरीके से लिख सकते हैं। फिर क्या करेंगे, ई एम अपॉन पाई को, यानी ये इसके अपॉन में ये आ गया, माइनस का R upon R plus R L आ गया। तो ये वाला स्टेप इसके अकॉर्डिंग और ये वाला इसके अकॉर्डिंग और ये वाला इसके अकॉर्डिंग, यानी कोई चेंजेबल नहीं हुआ, हमने कोई एक्स्ट्रा वर्ड नहीं लगाया, सिर्फ हमने आर को जोड़ा और आर को माइनस किया। तो ये करते ये कितना हो जाएगा मेरे पास, ये हो जाएगा वन और ये मेरे पास एज, और एज इट स्टेप हमारे पास ये प्राप्त हो जाएगा। ऐसा हमने क्यों किया, ऐसा हमने क्यों किया? क्योंकि हमें वी एन एल बनाना है, ओके, वी एफ एल बनाना, आउटपुट प्रतिरोध बनाना हमें। क्या बनाना? आउटपुट दिष्ट प्रतिरोध बनाना। तो हमने इसको इस तरीके में कन्वर्ट किया, आप इसे नोट कर लीजिएगा। ओके, अब क्या करेंगे, अब हम अलग-अलग करेंगे इसको। E M upon, E M upon pi multiply कीजिए माइनस का, माइनस का E M upon pi R plus R L, okay, R plus R L. और ये वाला स्टेप बड़े ही ध्यान से देखिए आप, ये वाला स्टेप क्या होगा, ये वाला स्टेप अभी यहाँ पर लिखा था हमने, ये वाला जो स्टेप होगा वो होगा I am. Okay, तो यहाँ पर आपने लिखना है I am से, तो I am से क्या होगा, E M upon pi minus का I M into R that is V F L. क्या आ जाएगा, वी एफ एल हमारे पास प्राप्त हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट की ओर मूव कीजिए। अब वी एन एल कैसे कैलकुलेट करते हैं, यदि आर जो है, आर एल जो है वो क्या हो जाए, इन्फिनिटी हो जाए, और यदि हम आर एल इन्फिनिटी कर दें तो ये सारा स्टेप जीरो हो जाएगा और मेरे पास बचेगा ई डी सी यानी V N L E M upon pi. क्या बचेगा मेरे पास, ई एम अपॉन पाई। तो हम इन हमारे पास दो वैल्यूज आ गई, वी एन एल की और वी एफ एल की। तो वैल्यू रखी किसके अंदर रखनी है आपने, समीकरण नंबर ए के अंदर। पुट वैल्यू इक्वेशन वन, तो यहां पर क्या आएगा, E M upon pi minus का क्या आएगा, माइनस का E M upon pi minus minus plus I M plus R, I M into R into, और यहाँ पर हंड्रेड प्रतिशत जो है ऑलरेडी है, और यहाँ पर क्या आएगा, E M upon pi minus का I M upon into R. यहाँ से ये कैंसिल हो जाएगा और मेरे पास क्या बचेगा, I M into R upon E M upon pi minus का I M into R into hundred प्रतिशत। और यही मेरे पास क्या है, हाफ वेव रेक्टिफायर के अंदर वोल्टेज रेगुलेशन का वैल्यू है, परसेंटेज वैल्यू है। ओके, तो इसी तरीके से हम क्या करेंगे फुल वेव रेक्टिफायर के अंदर, इसी तरीके से फुल वेव रेक्टिफायर के अंदर, फुल वेव रेक्टिफायर का फॉर्मूला क्या होता है, सेम पैटर्न करना है आपने, जस्ट कॉपी करनी है। अब देखिए जब हाफ वेव रेक्टिफायर है, अब यहां पर मैं आपको एक नोट बता रहा हूं। अब ये हाफ वेव के लिए हम डेरिवेशन भी करके दिखाएंगे, पहले आप समझ लीजिए। हाफ वेव के अंदर मेरे पास फॉर्मूला आ रहा है I M into R into hundred प्रतिशत E M upon pi minus का I am, यानी यहां पर आई ए सी है, I am जो है I am into are, तो ये मेरे पास प्राप्त हो रहा है। अब ये किसके लिए है, हाफ वेव के लिए। तो फुल वेव क्या होता है, फुल वेव के अंदर हमारे पास जो वैल्यूज आती हैं, यहां पर दो लग जाता है, यहां पर दो लग जाता है, यानी कहने का मतलब ये जो वेव है वो हाफ वेव के कारण यहां पर दो नहीं है, और और इनटू यदि हम फुल वेव की बात करें तो फुल वेव के अंदर I M into R two E M upon pi minus का I am into are hundred प्रतिशत। ओके, तो ये मेरे पास फुल वेव रेक्टिफायर के लिए वोल्टेज रेगुलेशन का फॉर्मूला आता है। कैसे आया, हम जस्ट दो मिनट के अंदर इसको डेरिवेशन कंप्लीट करेंगे। कुछ भी नहीं किया, जस्ट हमने कॉपी करनी है यहां से। देखिए ई डी सी क्या होता है, I A C into R L. Okay, I A C क्या होगा, I am into R L, और यहां पर I am की जगह टू I am आएगा। Okay, I am into R L, और I am कितना आएगा, two E M upon pi R plus R L. Okay, और ऊपर आएगा आर एल। बस यहां पर जस्ट टू लग रहा है और कोई फर्क नहीं है। Two E M upon pi आ गया, one minus R plus R L आ गया। ओके, और यहां से क्या आ गया, two E M upon pi minus का क्या आ जाएगा, two E M upon pi R plus R L. Okay, और जस्ट इसको हम क्या कहेंगे, two E M upon pi और यहां से I am into are, तो ई डी सी आ गया और ये आ गया ई एफ एल। ओके, तो ये मेरे पास प्राप्त हो गया। जस्ट यहां पर टू है और यहां पर देखिए मेरे पास सिंगल वैल्यूज है, यहां पर सिंगल वैल्यूज है, यहां पर देखिए बस कुछ भी नहीं करना, यहां दो आते ही यहां भी दो आएगा, यहां भी कितना आ जाएगा दो, तो टू आ जाएगा, टू में से एक गया माइनस का वन आ जाएगा मेरे पास, ऑलरेडी क्या आ जाएगा यहाँ पर वन, यानी जस्ट जो अंतिम फॉर्मूला आएगा आप कैलकुलेशन करेंगे तो we are की कितना फॉर्मूला अभी हमने लिखा था I am into are और यहाँ पर two E M upon pi minus का I am into are hundred प्रतिशत। ओके, तो ये फुल वेव रेक्टिफायर के अंदर वोल्टेज रेगुलेशन की वैल्यूज आ गई। ओके, तो बस यही हमने प्रूफ करना था कि वोल्टेज रेगुलेशन किस तरीके से हाफ वेव और फुल वेव के अंदर आता है। वोल्टेज रेगुलेशन क्या है कि ई डी सी जो है वो आई ए I D C यानी आई धारा जो है I D C और आर एल पर डिपेंडेड है, और हम इन दोनों के डिफरेंस को कैलकुलेट करने के लिए, इन दोनों की वोल्टता के मापन को कैलकुलेट करने के लिए वोल्टेज रेगुलेशन का यूजेबल किया गया और उसी पैटर्न को हम क्या कहते हैं, वोल्टेज रेगुलेशन कहते हैं। ओके, तो ये हमारा था वोल्टेज रेगुलेशन। नेक्स्ट स्टेप देखिए आप, जेनर डायोड। जेनर डायोड क्या है, आज हम जेनर डायोड के बारे में पढ़ेंगे। अब हमने वोल्टेज रेगुलेशन पढ़ा है, अब उसके बाद जेनर डायोड पढ़ेंगे और उसके जस्ट बाद एक हल्का सा टॉपिक जो हमारे पास आता है वोल्टेज मल्टीप्लायर। ओके, तो वोल्टेज रेगुलेशन है। अब यहां पर हमने जेनर डायोड की बात कर रहे हैं। Zener diode, what is Zener diode, क्या है जेनर डायोड और कैसे बनाया जाता है और किसका बना होता है, संपूर्ण जानकारी हम क्या करेंगे, डिस्कस करने वाले। अब यहां पर जेनर डायोड की बात कर रहे हैं तो यहां पर इस तरीके से हमारे पास जेनर डायोड प्राप्त होता है। ये जेनर डायोड है, जेनर डायोड।
बेसिकली ये सिलिकॉन का बना होता है, किसी का? सिलिकॉन का। अब बात करें what is Zener diode. Zener diode का यूजेबल किया क्यों किया जाता है? पीएन संधि डायोड के अंदर। अब चार बातें नोट कीजिए आप। पीएन संधि डायोड के अंदर क्या होता है, दो हमारे पास कंडीशन आती है, एक तो फॉरवर्ड बायस अगर और एक रिवर्स बायस। ये बेसिकली रिवर्स बायस यानी पश्च बायस के अंदर यूज किया जाता है। पश्च बायस के अंदर क्या किया जाता है, इसका उपयोग किया जाता है। किस लिए किया जाता है? वोल्टेज नियमन करने के लिए, यानी वोल्टेज को स्थिर रखने के लिए। इसका जो यूज है वो वोल्टेज को क्या करता है, स्थिर रखने के लिए जेनर डायोड का उपयोग किया जाता है। ओके, तो यहां पर मेरे पास एक कर्व है, आपको बता रहा हूं पीएन संधि डायोड के लिए। अब फॉरवर्ड बायस और रिवर्स बायस, अब इसे हम जेनर डायोड भी कहते हैं, एवलांच भंजन भी कहते हैं, जेनर, इसे जेनर अवस्था भी कहा जाता है। ओके, तो ये वोल्टता को क्या करता है, अब जहां पर धारा का मान अचानक से बढ़ जाता है, जहां पर धारा का जो मान है, वोल्टेज का जो धारा की वैल्यू है वो अचानक यानी एकाएक यानी बढ़ती है, तो ये जेनर डायोड उस वोल्टेज को क्या करता है, स्थिर कर देता है। ओके, जेनर डायोड क्या करता है, इस वोल्टेज को क्या कर देता है, स्टेबलाइज कर देता है, स्थिर कर देता है। ओके, तो इसका यूजेबल पीएन संधि डायोड के पश्च बायस के अंदर किया जाता है। ओके, तो यही हमारे इस सिलेबस के अंदर हमारे पास जेनर डायोड का हल्का सा पोर्शन था, वो आप आपने कंप्लीट किया है। तो आज के लेक्चर में सिर्फ इतना ही। ओके, और आप इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और यदि चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। तो हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर नई यूनिट के बारे में चर्चा करेंगे। तब तक के लिए आप घर रहिएगा, सुरक्षित रहिएगा, यही हमारी आपसे प्रार्थना है। Thank you all of you.